Hey guys, good morning all of you. Myself Sweta. Dear students, today I will teach you English grammar. Now start our class. Students, आज मैं क्लास थ्री के लिए इंग्लिश ग्रामर का वीडियो लेकर आई हूँ और ये वीडियो जो है वो चैप्टर वन से है। तो स्टूडेंट्स, जो मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आई थी चैप्टर थ्री का, सॉरी क्लास थ्री का और चैप्टर वन का, तो उसमें मैं आप लोग को पढ़ाई थी अल्फ़ाबेट के बारे में, डिक्शनरी में अल्फ़ाबेट कैसे होता है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग पेज नंबर सिक्स को ओपन कीजिए, class three chapter one open कीजिए आप लोग, उसमें पेज नंबर सिक्स जो है उसको ओपन कीजिए इंग्लिश ग्रामर के बुक में। और हम लोग ए नंबर जो है उसको कंप्लीट करेंगे। तो ए नंबर क्या है, तो circle the word that comes first in an alphabetical order. तो ये जो वर्ड्स दिए हुए हैं, जैसे वन नंबर में ग्लून है, वेवर है, ड्राइज है, स्टडिंग है, तो ये जो दिए हुए हैं इसमें सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में कौन आता है, तो उसको आप लोग को क्या करना है, सर्किल करना है। यहाँ देखिए, हाँ, तो स्टूडेंट्स आप लोग अपना बुक ओपन कर लीजिए चैप्टर वन का पेज नंबर सिक्स, और जैसे जैसे मैं कर रही हूँ वैसे वैसे आप लोग को भी सर्किल करते जाना है। तो वन नंबर हम लोग पहले देखेंगे, तो जी फॉर ग्लूम है, तब बी फॉर है, तब डी फॉर है और तब एस फॉर है। तो स्टूडेंट सबसे पहले क्या आता है, तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट में क्या आता है, तो सबसे पहले बी आता है, तो बेवर को हम लोग सर्किल कर लेंगे, ठीक है। टू नंबर देखिए, M for man, G for James, L for lemon और आर फॉर रोड है। तो फिर हम लोग क्या करेंगे कि इसमें सबसे पहले देखेंगे कि सबसे पहले कौन सा आता है, तो जी आता है, यानी जी फॉर क्या हो जाएगा, तो जी फॉर जेम्स हो जाएगा, तो जेम्स को सर्किल कर लेना है, ठीक है। थ्री नंबर देखेंगे, थ्री नंबर में A for ant, S for सेब, P for peacefully and C for camel है। तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट में ए बी सी डी में क्या आता है, तो ए फॉर ए आता है, तो ए फॉर क्या दिया है, ए फॉर आंट दिया है, तो आंट को हम लोग सर्कल कर लेंगे, ठीक है। फोर नंबर है, डी फॉर ड्राइंग दिया है, ए फॉर अटेंड है, एम फॉर मैन है और एच फॉर हैंड राइटिंग है। तो स्टूडेंट सबसे पहले क्या आता है अल्फ़ाबेट में, तो ए फॉर आता है, ए आता है, तो ए फॉर हम लोग ढूंढेंगे, तो ए दिया हुआ है, तो ए फॉर क्या दिया है, तो अटेंड, तो अटेंड को हम लोग सर्कल कर देंगे। फिर हम लोग फिफ्थ नंबर देखेंगे कि फिफ्थ नंबर में क्या है, चाइल्ड है, हार्ट्स है, प्राउड है और समवन है। तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट के हिसाब से जब हम लोग उसको अकॉर्डिंग टू अल्फ़ाबेट, तो सबसे पहले देखेंगे कि सी आएगा, ए आएगा, लेकिन ए नहीं है, बी से भी नहीं है, तो सी देखेंगे तो सी से है, तो हम लोग चाइल्ड को क्या करेंगे, यहाँ सर्किल कर देंगे। सिक्स नंबर देखेंगे, सिक्स नंबर में एफ फॉर फाइट है, एस फॉर स्टेज है, आर फॉर रेनलेस है एंड एल फॉर लेटर है। तो सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले एफ आएगा, तो एफ फॉर क्या होता है, फाइट दिया हुआ है इसमें, तो एफ आएगा। फिर सेवन नंबर हम लोग देखेंगे, सेवन नंबर में क्या है, तो स्टूडेंट है, एच फॉर हैंगर है, टी फॉर टनल है और फिर सी फॉर सैली। सबसे पहले हम लोग देखेंगे तो क्या आएगा, तो स्टूडेंट्स यहाँ सेलिब्रेट आएगा क्योंकि सी फॉर है तो उसको सर्कल कर लेंगे हम लोग। और उसके बाद हम लोग देखेंगे यहाँ एट नंबर है, तो एट नंबर में फ्लाइज है, डेस्क है, कैट है, डाई है। तो सबसे पहले क्या आएगा, तो सी फॉर कैट। तो स्टूडेंट्स मैं आप लोग को एक बार फिर से दिखा देती हूँ, आप लोग सर्कल कर लेना। आप लोग का होमवर्क है कि आप लोग को सर्कल करना है बुक में। फिर जब मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगी तो मैं बी नंबर कंप्लीट कराऊंगी और फिर मैं होमवर्क भी दूंगी आप लोग को। तो स्टूडेंट्स ए नंबर में वेवर को सर्किल करना है, टू में जेम्स को करना है, थ्री में आंट को करना है, फोर को एफ फोर में अटेंड को कर लेना है, फिफ्थ में चाइल्ड को करना है, सिक्स में फाइट को करना है, सेवन में सेलिब्रेट को करना है एंड एट में कैट को कर लेना है सर्कल। तो स्टूडेंट्स आप लोग अपने बुक में पेज नंबर सिक्स में इसको कंप्लीट कर लीजिएगा ए नंबर। तो स्टूडेंट्स हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।